नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जो भी अभ्यर्थी रेलवे NTPC के एग्जाम में बैठने जा रहे हैं उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। मैं भी रेलवे इलाहाबाद के ऑफिशियल वेबसाइट पर हूं, जहां पर आपको 16 सितंबर का एक नोटिफिकेशन आया हुआ है NTPC एग्जाम एग्जाम के संदर्भ में। तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। नोटिफिकेशन देखिए, नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी यानी NTPC graduate and under graduate. इसमें कहा गया है the scrutiny of the application has been completed and candidate can view the status of their application status. यानी कि जो आपने फॉर्म अप्लाई किया है उसका स्क्रूटनी कंप्लीट हो गया है rrb के द्वारा। अब आपको ये चेक करना है कि आपका जो एप्लीकेशन है, जो आपने फॉर्म अप्लाई किया है, उसका एप्लीकेशन आपका एक्सेप्ट किया गया है या फिर रिजेक्ट किया गया है। ठीक है, अगर रिजेक्ट भी किया गया होगा तो उसका रीज़न बताया गया होगा कि आपका इस रीज़न से रिजेक्ट हुआ है। तो इसमें नोटिफिकेशन में यही कहा गया है कि आपका जो एप्लीकेशन का स्टेटस है आप चेक कर लें। ठीक है, जिसका भी एप्लीकेशन एप्लीकेशन रिजेक्ट किया गया होगा उसके जो भी उसका रजिस्टर्ड मेल या फिर मोबाइल नंबर है उसके ऊपर आपका एसएमएस या फिर मेल जाएगा। तो आपको उसके ऊपर डिपेंड नहीं रहना है, आप फिर भी अपना जो लिंक rrb के साइट पर होगा वहाँ पर आपको एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर लेना है। इसके लिए आपको आपका जो रजिस्टर्ड रजिस्ट्रेशन नंबर है जो फॉर्म भरते वक्त आपको मिला था, और उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ ये आपको डालना होगा। उसके बाद आप अपना फॉर्म का स्टेटस चेक कर सकते हैं। नोटिफिकेशन में यही कहा गया है। ठीक है, ये जो चेक करने का आपका जो टाइम मिला है वो 21 सितंबर से 30 सितंबर तक आप चेक कर सकते हैं इनके बीच में। और आपका किस वजह से फॉर्म को रिजेक्ट किया गया है वो भी आप जान सकते हैं। ठीक है, और लास्ट में ये भी कहा गया है कि आप उन लोगों से दूर रहिए जो आपको रेलवे में नौकरी दिलाने के नाम पर आपसे ठगी करते हैं या फिर झांसा देते हैं कि हम आपको नौकरी दिला देंगे, आप हमें इतना पैसा दीजिए। तो इसमें साफ साफ कहा गया है कि उन लोगों से दूर रहिए। अब मैं आपको खुशखबरी की बात ये बताता हूँ। आप ये जान लीजिए, किसी भी एप्लीकेशन फॉर्म का जब स्क्रूटनी किया जाता है उसका एप्लीकेशन स्टेटस दिया जाता है कि आपका फॉर्म एक्सेप्टेड है या फिर रिजेक्टेड है। आप मानकर चलिए एग्ज़ाम के संदर्भ में जो भी उसका कार्य है एग्ज़ाम कराने के लिए वो बहुत तेज़ी से आ, किया जा रहा है। यानी कि आपका जो एग्ज़ाम का डेट है वो मानकर चलिए कि दिसंबर से ही, पंद्रह दिसंबर से स्टार्ट हो जाएगा। तो आप जो भी तैयारी कर रहे हैं अपना तैयारी जारी रखें, उसके साथ ही आप अपना जो स्टेटस है उसको भी चेक कर लें। धन्यवाद।